कि माशे इमस्कार मित्रो एक बार मैं पुनहाब आपके सामने उपर से थो मणियां बैंकिंग के बहुत ही important topic पर higher power money जेकिन higher power money के उपर बात करने से पहले मैं चाहता हूं कि आपको एक बार फिर मैं आपको मनी के बारे में थोड़ा सा डिसकसिंग करने कि मडी क्या है जर्ली क्या होता है कि मने को कोई भी चीज जो कम अले accept ही जाती है medium of Exchange की रूप ले उसको मनी करते है और मनी में मोरे क्या सब्सक्राइब मोरे सब्सक्राइब क्या होता है मनी सब्सक्राइब करता है कि टोटल क्वांटिटी ओफ मनी जो सर्कुलेशन में है एक एक निश्चीत समय बिन्दू पर जो मनी सब्लाइ करें इसको इंगलिस मिच्छाब पढ़ लेते हैं कि मनी सब्लाइब फॉल्स तोटल क्वांटिटी ओफ मनी इन सर्कुलेशन in the economy at a given point of time when it is a point of time it is a stock concept now again and again i am just reminding this is just uh one slide presentation is a very important role every country has one central bank in the case of india the central bank is rbi reserve bank of india okay so in sasari information's के बाद हम आते हैं high power money के उपर high power money का जो आपके स्क्रीन पर दिखाए रहा है क्या लिखा हुआ है currency issued by the central bank पहले लाइन में निकल के आता है currency issued by the central bank means currency issuing authority कौन है that is central bank okay ऐसी पढ़ायाता है जब आप पढ़ेना तो उसमें से questions और frame करने का प्रयास करें तो currency issued by the central bank can be held by the public or by the commercial bank तो currency issue किसके पास रखाए सकता है public और commercial bank के बास and is called high powered money और इसी को हम कहते है हाई पावर्ड मनी क्योंकि इसी के बेस पर क्रेट का creation होता है और रिजर्ब मनी के भी नाम से जानते हैं और monetary बेस होता है तो क्यों होता है क्योंकि यह trade creation का का काम करता है तो हाई पावर्ड मनी की very important concepts के साथ मैं स्लाइड को स्वाप करना चाहता हूँ thank you